राधस्तानी लेकक विजेदान देता की क्रती जिस पर पहली नामक फिलम का निर्माण हुआ था तो इस सवाल का सई जवाब देगा ओप्शन एनी राधस्तानी लेकक विजेदान देता की करती दुविदा हैं जिस पर पहली नामक एक फिलम का निर्माण हुआ था जिस फिलम क्यूसन है अक्बर की सेना में निमन में से कौन सा राजपूत राजा सेना पती था तो इस सवाल का सही जवाब देगा option एनी अक्बर की सेना में राजपूत राजा मान सिंग है जो आमेर के राजा थे वो अक्बर की सेना में सेना पती थे कौन आमेर के राजा मान सिंग मेरवाड़ा का कॉम मिला या रंगीन मिला भी कहा जाता है जो परतिवर्स कार्तिक पुरुनिमा या नवमर महीने में लगता है कब लगता है पुसकर मिला परतिवर्स कार्तिक पुरुनिमा को नवमर महीने में जिसे मेरवाड़ा का कॉम मिला या रंगीन मिला भी कहा जाता है नेक्स अगला चौता किसन है राजस्तान की किस जील को सबसे पवितर तता सरवादी को परदूसित जील कहा जाता है तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्सन एनी पुसकर जील है जिसे राजस्तान की सबसे पवितर और सबसे परदूसित जील भी कहा जाता है नेक्स अगला पांचवा किसन है इंगलीज चैनल को तैर कर पार करने वाली राजस्तान की परतम मैला कौन है तो इस सवाल का सभी जवाब देगा ऑप्सन भी यह नी बक्ती सर्मा है जो उदेपूर की रहने वाली जो इंगलीज चैनल को तैर कर पार करने वाली राजस्तान की प्रतम मैला हैं कौन वक्ती सर्मा जो कहां से रहने वाली है पुदेपूर जिले की रहने वाली है अगले नेक्स सटा किसन है बंब नरतिय राजस्तान के किन जिलों का प्रसीद नरतिय हैं तो इस सवाल का सभी जवाब देगा option C नी बंब नरतिय है जो बरतपूर और अलवर जिले में किये जाने वाला एक प्रसीद नरतिय हैं और बंब नरतिय करते समय नगड़े वाद का प्रयोग किया जाता हैं किस नरतिय को करते समय बंब नरतियों को करते समय जो बरतपूर और अलवर जिले में फालगून मा में फसल काटने के बाद पुरुस्तों के द्वारा क्या जाता है नेक्स्ट अगला सांतवा किस ने अक्बर ने जब 1567 में चितोड़ पर आकर्मन किया था उस समय मिवाड का मारणा कौन था तो इस सवाल का सही जवाब देगा option भी यह नि अक्बर ने जब 1567 में चितोड़ कर पर आकर्मन किया था उस समय मिवाड का मारणा है व मिवाड का जो अपने मुख्य सैना पती जैमल और फता को दे कर वो गोगुंदा चले गये थे कहाँ पर चले गये थे और यह कारेबार किसको संभाल था अपने जैना पती जैमल और फता को नेक्स नगला आटवा किसन है अगनी नरत्य का उद्गम किस जिले में हुआ था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन एनी अगनी नरत्य का उद्गम है जो भीका नेर के कत्रिया सर गाउं में हुआ था और यह नरत्य जसनाती संपर्दाय से समंदित पुरुष परदान द्वारा अगनी के कोईलों पर किया जाता है कहां पर बीका नेर करत्रिया सर से इसका उद्गम होता और किस नरत्य से अगनी नरत्य का नेक्स्ट अगला नॉमा किसन है मोतिलाल तेजावत का समंद निमन में से किस अंदोलन से था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी नी मोतिलाल तेजावत का जो समंद है वो एक ही अंदोलन से था और आपको बताते कि मोतिलाल तेजावत को आदिवाश्यों का मस पर मंत्री प्रश्द के मंत्रियों की न्यूक्ति कौन करता हैं तो इस सवाल का सई जवाब देगा option B नी राजी इस तर पर जो मंत्री प्रश्द के मंत्री होते हैं उनकी न्यूक्ति मुख्य मंत्री के प्रामर से राजेपाल के द्वारा की जाती हैं नेक्स्ट अगला ग्यारवा किसन है देव सोमनात का मंदिर किस नदी के किनारे बना हैं तो इस सवाल का सई जवाब देगा option यह नी देव सोमनात का मंदिर हैं वो सोमनादी डूंगरचपूर जिले में बनावा हैं किसका नदी के किनारे सोमनादी के और जिले का पूचे तो क जिले में डूंगर पूरत जिले में देव सोमनात्वम का मंदिर बनावा हैं अगला नेक्स्ट बारवा किसे ने बूंदी में रंग मेल का निर्माण किसने करवाया था तो इस सवाल का सई द्वाब देगा ओप्सन बियनी सतर साल हैं जिनने बूंदी में रंग मेल का निर्मा करवाया था नेक्स्ट अगला तेरवा किसने जैपूर के बनारस के नाम से प्रसीद प्राचेन पवित्र कुंड जहां गल्वा रिशी का आश्रम हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन भी यहनी जैपूर के गल्ता में बनारस के नाम से प्रसीद प्राचेन पवित् में नेक्स्ट अगला चौद्वा किसने मेवाड में परदामंडल अंदोलन का संस्तापक कौन था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्शन डी नी मेवाड में परदामंडल का संस्तापक है वो मान के लाल वर्मा था और मेवाड परदामंडल की स्थापना है जो मान के ला वर्माद्वारा नेक्स अगला पंधरवः किसेन ने राजस्तान के विक्यात इत्यासकार जो एक समाज decision भी थे वे कौन हैं तो इस सवाल का सही द्वाब देगा option C याज अनि हर बिला सारद है जो राजस्तान के एक विक्यात इत्यासकार भी थे और साथ साथ में एक समाज सुधारिक भी थे कौन हर विलास सारदा अगला नेक्ष्ट सोड़ा किसे ने राजस्तान की मरू बासा का उले के किस प्राचेन गरंट में मिलता है तो दोस्तो इस सवाल का सही जवाब हैं वो आप कमेंड सक्षन में लिखकर बताईए तो आप्सन है राम विलास में परतिवराज रासो में या कुवल या माला में या इनमें से कोई नहीं और आपको बता दे कि ये गरंट है वो उदो दन सूरी द्वारा लिकित गरंट है जिसमें मरू बासा का उलेक मिलता है जिसमें मिलता है वो आप कमेंड में लिखकर जरूर बताईए अगला नेक्स सत्रवा क्यूसन है मुक्य सचीव की निउक्ति किसके द्वारा की जाती हैं तो इस सवाल का सई जवाब देगा ऑप्सन बियानी मुक्य सचीव की जो निउक्ति हैं वो राजिय के मुक्य मंत्री के द्वारा की जाती हैं नेक्स्ट अगला 18 किसने निमन में से किस दुर्ग को गलियों का दुर्ग और पच्ची मी सीमा का प्रहरी का जाता हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा option यानी जैसलमेर का दुर्ग हैं जिसे गलियों का दुर्ग तता पच्चिमी सीमा का पहरी भी का जाता हैं किस दुर्ग को जैसलमेर के दुर्ग को नेक्स्ट अगला उनी सवा किसने राजपूतों के द्वारा जिन दाश्यों को उपपत्नी के रूप में सुईकार नहीं किया जाता था उन्हें कहा जाता है तो इस सवाल का सही जवाब देगा option C नी राजपूतों में जो जिन दाशें को उपदनी के रूप में सुईकारनी किया जाता था उन्हें दावडी कहा जाता था अगला next 20 वा किसने मावीर जी का मेला किस दिति को लगता है तो इस सवाल का सही जवाब देगा option A नी मावीर जी का मेला है वो चैतर सुकलत त्रयोदशी को करोली जिले में लगता है कहा पर लगता है मावीर जी का मेला करोली जिले में और कब लगता है वो लगता है चैतर सुकलत त्रयोदशी को नेक्स्ट अगला 21 वक इसने खेत्री मेल का निर्मान किस सासक द्वारा करवाया गया था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन डियनी खेत्री नरेस महराज बोपाल सिंग द्वारा खेत्री मेल का निर्मान करवाया गया था और इस महल को राजस्तान का दूसरा हवा महल और सेकाउटी का भी हवा महल कहा जाता है किस महल को खेतडी महल को जिसका अन्रिमान महारजा बोपाल सिंग द्वारा करवाया गया था अगला नेक्स तेई सवा किसे ने ब्लू पॉटरी को राधस्तान में केसे सासक द्वारा लाया गया था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन एनी ब्लू पॉटरी चत्रकरा को राधस्तान में मारजा राम सिंग के द्वारा लाया गया था और बुलू पॉर्टरी हैं जो राजस्तान के जैपूर की प्रसिद एक चित्रकारी है अगला नेक्स तोईसवा किसे ने राजस्तान में कौन सा इस्तान नमदा के उत्पादन के लिए प्रसिद है तो इस सवाल का सही जवाब देगा और सुझें डाजस्तान में टॉक जिला हैं जो नमदा उत्पादन के लिए प्रसिद है नेक्स्ट पत्चीसवा किसन हे राजस्तान डायरी नाम ओनलाइन स्रंक्ला केसे से स्वाथर से सम्बंदित है तो इस सवाल का सही जवाब देगा और डियनी है राजस्तान डायरी नामक ओनलाइन स्रंक्ला हैं वो परियतन चेतर से संबंदित एक स्रंक्ला हैं। नेक्स्ट अगला 26 कि उसेने राजस्तान वन्य जीव परबंधन एउं प्रसिक्षन संस्तान कहां स्तापित क्या गया हैं। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन एएनी चुरू जिले में राजस्तान वन्य जीव परबंधन एउं प्रसिक्षन संस्तान को इस्तापित क्या गया हैं। कांपर चुरू जिले में। अगला नेक्स 27 वा क्यूस ने जैपूर की ब्लू पॉटरी को किसने अंतराश्टी पैचान दी हैं। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन एएनी जैपूर की ब्लू पॉटरी को करपाल सिंग सेकावत हैं जिनोंने अंतराश्टी पैचान दी थी। और गुलू पोटरी के अंतराश्टी पैचान के लिए करपाल सिंग सेकावत को साल 1904 में पदम स्री पुरुषकार से भी सम्भाने ते क्या गया था अगला नेक्ष्ट 28 किसने राजस्तान के रीती रिवाजों में आणों क्या है तो इस सवाल का सई जवाब देगा ऑप्सन सी एनि विवा के पच्चत दुलन के दूसरी बार ससुराल बेजना ही राजस्तान के रीती रिवाजों में आणों कहलाता है क्या के अनो क्या है एक रीति रिवाज है जो विवा के पच्छत दूलन को दूसरी बार सुस्राल बेजना ही अनो कहलाता है अगला नेक्ष्ट गुनती स्वा किसन है राजस्तान का कौन सा जिला सो फिस्दी टीका करण का जिला बना है तो इस सवाल का सई जवाब देगा ओप्सन है यानी राजस्तान का परतापगड जिला है जो सो फिस्दी वाला पहला जिला बना है कौन सा जिला सो फिस्दी टीका करण वाला जिला बना है परतापगड जिला अगला नेक्स तीसवा किसे ने बारत छोड़ो आंदूलन के दोरान जैपूर परदामनल के अध्यक्स कौन थे तो इस सवाल का सही जवाब देगा option यहनि भारत छोड़ो आंदूलन के दोरान जैपूर फरदामनल के जो अध्यक्स हैं वो हीरालाल सास्त्री थे जबकि कपूर चंद पाटनी और जम्नलाल बजाज के सयोग से साल 1931 में जैपूर परदामनल की इस्तापना की गई थी नेक्स्ट अगला 31 वा किसे ने राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड के अध्यक्स 2022 में कौन हैं नेक्स्ट अगला 32 वा किसे ने संत पीपा की समाधी इस्तल कहा हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्सन बी इनी संत पीपा की समाधी इस्तल हैं जो गागरोन गड जालावार जिले में इस्तित हैं जबकि संत पीपा की जो गुपा हैं वो टौक जिले के टोड़ा ग्राम में इस्तित हैं अगला 33 वा किसे ने राजस्तान के कौन से संत करत्रिया सर से समंदित हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्सन बी इनी राजस्तान के संत सिद जसनाजी हैं जिनका समदित करत्रिया सर बीकानेट से हैं अगला नेक्ष्ट 34 वा किसे ने रूपा यान संस्तान बोरुंदा कहां पर इस्तित हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा option B ये रूपायन बोरुंदा संस्तान है जो राजस्तान की जोतपूर जिले में इस्थित हैं और इसकी इस्तापना 1960 में कोमल कोठा रिक्ष्की के द्वारा की गई थी अगला नेक्स्ट 35 किसने बारती वन्य जीव सरक्षन अधिनियम राजस्तान में कब लागू हुआ था तो इस सवाल का सही जवाब देगा option C यानी बारती वन्य जीव सरक्षन अधिनियम जो राजस्तान में 1903 में लागू हुआ था जबकि इसे पूरे भारत में हैं वो 1902 में लागूए किया था लेकिन राजस्तान में ये एक सितंबर 1973 में लागू हुआ था नेक्स्ट 36 किसने राजस्तान बरजबासा अकादमी की स्थापना कब और कहा की गई थी तो इस सवाल का सही जवाब देगा option C यानी राजस्तान बरजबासा अकादमी की इस्थापना जैप बारती लोक कला मंडल कहाँ पर इस्तित हैं तो इस सवाल का सई जवाब देगा option बी यानि भारती लोक कला मंडल है जो राजस्तान की उदेपूर जिले में इस्तित हैं और बारती लोक कला मंडल की इस्तापना है वो साल 1952 में की गई थी नेक्स्ट अगला 49 वा किसने राजस्तान में मर्ती वोज अधिनियम कब लागू हुआ था तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्सन यहनी राजस्तान में मर्ती वोज अधिनियम है जो साल 1960 में लागू हुआ था नेक्स्ट अगला 40वा किसे ने हास्त सिल्फ नियार्त सहवर्धन परिसद की इस्तापना कब की गई थी किसे ने बाडोली की नत्रा सिव मूर्थि किस सेली में बनी है तो इस सवाल का सही जब देगा option वी यहनी बाडोली की नटराज सिव मूर्ती हैं जो परतियार सेली में बनी हुई हैं और साल 1908 में ये चोरी होकर इंगलेंड पहुंच गई थी जिसे हाली में वापस भारत लाया गया हैं किस मूर्ती को नटराज सिव मूर्ती को जो परतियार सेली में बनी वुई हैं कि अगला 127 की उसें क्रशी उपज मंडी अधिनियमे कब आया था तो इस सवाल का सईवाब देगा उप्शन एञनी करजी उपज मंडी अधिनियमे जो शाल 1961 में आया था अगला next question है राजस्तान को कितने संभागों में बाटा गया था तो दोस्तो इस सवाल का सई जवाब है वो आप comment section में लिखकर जरूर बताई यहनि राजस्तान के 33 जिलों को कितने संभागों में बाटा गया है option है पांच, छे, साथ या आठ संभागों में इन चारों से कौन सा option सही है वो आप comment section में लिखकर जरूर बताईए इसी परका रिलेक्ष्ट अंतियम क्यूसन है राश्टी विवेका नंद कहां इस्तापित क्या गया है तो इस सवाल का सई जवाब कौन सा है वो आप comment section में जरूर लिखकर बताईए तो दोस्तों इस सवाल क सब्सक्राइब करें और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए चाहिंद वंदे मात्रम